Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya Silai Designs. फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं kurti की सिलाई। हम लोगों ने इसकी कटिंग पिछले वीडियो में की थी, आज की वीडियो में हम लोग सिलाई सीखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग स्लीव्स निकाल के रख देंगे, स्लीव्स हम सबसे बाद में लगाएंगे। तो ये हमारे फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट है। तो सबसे पहले इसके हम गला कंप्लीट करेंगे। तो गला कंप्लीट करने के लिए हमको ये पेपर पेस्टिंग ले लेना है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से ये मैंने पेपर पेस्टिंग ले लिया है और इसकी लंबाई और विड्थ में मैंने इसको कट कर लिया है। तो आपको एक बार इसका मेज़रमेंट दिखा देती हूँ किस तरह से हमको बकरम को निकालना है। तो देखिए, इसको इस एक बार हम इस तरह से फोल्ड कर देंगे। डबल फोल्ड करने के बाद क्या करेंगे, अब हम इसको नाप लेंगे। तो देखो, यहाँ से हमारा कितना ढाई इंच हमारा गला रहता है ना। जब भी हम कपड़े में निशान लगाते हैं तो हम कपड़े के बंद भाग से ढाई इंच पर लगाते हैं। तो इस तरह से ये हमने ढाई इंच पर निशान लगाया, ठीक है। इस तरह से तीन जगह, मतलब कि हमारी सीधी लाइन आए ऊपर से नीचे तक, इसलिए हमको इस तरह से निशान लगा लेना है और यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है। तो इस तरह से ये हमने लाइन ड्रॉ कर ली है और आगे की तरफ हमारा बकरम बराबर रहे, इसके लिए हमने एक लाइन ड्रॉ कर लेना है। और ये हमारा हाफ इंच तक बकरम रहेगा, ठीक है। और इसकी लंबाई ये देखो, ये हमारा बैक पार्ट है। तो इसकी लंबाई आपको जितनी रखनी है उसमें से हम हाफ इंच प्लस करके लेंगे। तो इसकी लंबाई मुझे साढ़े सात इंच रखनी है, तो मैंने लिया है आठ इंच। इसकी ये हमारा बैक पार्ट है, ठीक है। और अब फिर से हम नीचे की साइड हाफ इंच इस तरह से बकरम के ऊपर से लाइन ड्रॉ कर लेंगे इस तरह से। तो ये देखिए, ये हमने लाइन ड्रॉ कर ली है, ठीक है। अब आपको इसमें अगर गोलाई वाला गला बनाना है तो यहाँ पे आप गोलाई कर लीजिएगा बराबर से। तो मुझे यहाँ पे चौकोर गला ही बनाना है बैक पार्ट में, तो ये हमारा इसी तरह से रहेगा। तो चलिए अब हम लोग इसको कट कर लेते हैं। तो अंदर वाला बकरम भी कट करके निकाल देंगे, केवल जितना हमारा गले में लगना है बकरम उतना ही रहेगा। तो इस तरह से ये हमारा पेस्टिंग वाला है, यानी कि प्रेस करने वाला। तो इस तरह से ये हमने इसको अपना बैक पार्ट का गला कंप्लीट कर लिया है। अब हम लोग फ्रंट पार्ट का गला कंप्लीट करेंगे। तो देखो, इसका भी मेज़रमेंट मैं आपको दिखा देती हूँ एक बार। ये हमारे हमारा विड्थ जो होता है ये हमेशा हम सात इंच लेते हैं, ठीक है। हमने बैक पार्ट का भी सात इंच लिया है, लेकिन लेंथ आपको अपने अनुसार लेना है जितनी रखनी है। और अब हम लोग इसको डबल फोल्ड कर लिए हैं और इसकी लेंथ मैं आपको दिखा देती हूँ। ये हमारा फ्रंट पार्ट है, तो इसको हमको सात साढ़े छः इंच रखना है। तो मैंने इसको लिया है सात इंच। इस तरह से इसकी मैंने लंबाई निकाली हुई है, ठीक है। अगर आपको सात इंच रखने हैं तो साढ़े सात इंच लीजिएगा।
इस तरह से ये लंबाई निकालने के बाद अब हम क्या करेंगे, कपड़े के बंद भाग से हम ढाई इंच पर निशान लगाएंगे, जिस तरह से हमने बैक पार्ट में लगाया है। और इसी तरह से अब हम क्या करेंगे, ऊपर भी एक बार लगा लेंगे जिससे कि हमारी लाइन बराबर आए। और इस तरह से ये हमने निशान लगा लेना है। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, लाइन ड्रॉ कर लेंगे जिस तरह से हमने पिछले उसमें किया है। तो इस तरह से ये हमने लाइन ड्रॉ कर ली है। और आगे की तरफ से हमको बकरम बराबर करने के लिए एक बार लाइन ड्रॉ कर लेनी है। तो यहाँ पे भी हम एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब देखो ये हमारा साइड का कंप्लीट हो गया है। सेम इसी तरह से अब हम नीचे की तरफ ही लाइन ड्रॉ कर लेंगे इस तरह से। तो फ्रेंड्स ये हमने लाइन ड्रॉ कर ली है। अब हम इसको भी बराबर से कट कर लेंगे जिस तरह से हमने बैक पार्ट को कट किया था। लेकिन यहाँ पे मुझे गोलाई वाला फ्रंट पार्ट गला बनाना है, तो अब यहाँ पे हम गोलाई दे देंगे इस तरह से। और अगर आपको बैक पार्ट में भी गोल, गोल गला बनाना है तो इस तरह से आप बैक पार्ट में भी दे सकते हो। तो इस तरह से ये हमने गोलाई दी। अब हम इसको इसी तरह से कट करेंगे जिस तरह से हमने निशान लगाया हुआ है। तो इसको अब हम बराबर से पहले साइड से कट कर लेंगे बराबर करके, और फिर इस तरह से ये हमने बैक फ्रंट पार्ट भी कंप्लीट कर लिया है गला, और बैक पार्ट भी इस तरह से ये हमको दोनों गले निकाल लेना है, ठीक है। और अब ये गला निकालने के बाद क्या करेंगे, इसी के बराबर हमको कपड़ा चाहिए। इस तरह से ये हमने कपड़ा ले लिया है, यानी कि हाफ इंच हमको बड़ा कपड़ा चाहिए चारों तरफ से। और अब इस तरह से रखने रखेंगे तो देखो ये जो हमारा बकरम है ना, तो चिकना वाला जो भाग है ना उसको हम नीचे की तरफ कपड़े की तरफ रखेंगे इस तरह से। और कपड़े को हम उल्टा रखे, मतलब कि बकरम को कपड़े के उल्टा साइड में रखेंगे, सीधा साइड नीचे रहेगा। और ऐसे ही रखते हुए दोनों में प्रेस लगा लेंगे। तो इस तरह से हमको बराबर से दोनों को रखना है और ऐसे अब हम इनमें दोनों में प्रेस लगा लेंगे। तो ये मैंने लगा लिया है, ये देखिए। तो जब हम प्रेस लगाते हैं तो ये हमारा पेपर पेस्टिंग उसी में बिल्कुल पेस्ट हो जाता है कपड़े में। और इस तरह से अब ये पेस्ट करने के बाद अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारा कपड़ा ज़्यादा निकला हुआ है ना, तो इसको अब हम कट कर लेंगे, यानी कि सिर्फ उतना कपड़ा बचाएंगे जितना हमारा फोल्ड होके बकरम की तरफ मुड़ के सिलाई लग सके। तो इस तरह से ये हमने कट कर लिया है, हाफ इंच से कम ही कपड़ा बचाया हुआ है। और अब इस तरह से कट करने के बाद हम फ्रंट पार्ट को भी कट करके ले लेंगे। तो इस तरह से ये हमने दोनों को कट करके ले लिया है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इनको दोनों के कपड़ों को फोल्ड करके इस तरह से ये जो साइड में बचा हुआ है ना, इसको हम इस तरह से फोल्ड करते हुए पूरे गोलाई में सिलाई लगा लेंगे इस तरह से।
तो इसलिए हमको यहाँ पे सिर्फ उतना ही कपड़ा छोड़ना है जितने में हमारा इस तरह से फोल्ड होके सिलाई लग जाए। तो ये हमने सिलाई लगा ली है, देख सकते हो आप, ये हमारा गला कंप्लीट होगा इस तरह से। और सेम इसी तरह से अब हम इस वाले को भी कंप्लीट कर लेंगे। तो दोनों के हमने कंप्लीट कर लिया है गला, फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट को। अब हम क्या करेंगे, फ्रंट पार्ट सबसे पहले लगाएंगे। तो देखो फ्रंट पार्ट हमको ले लेना है इस तरह से और फ्रंट पार्ट को ऐसे रखेंगे सीधा भाग, ठीक है। उल्टा भाग हमारा नीचे नीचे की साइड रहेगा और ये जो हमारा गला था उसको हम ऊपर की तरफ रखेंगे, यानी कि अपने मेन फैब्रिक जो हमारा फ्रंट पार्ट है उसको सीधे की तरफ रखेंगे। और इस तरह से सबसे पहले हम इसका सेंटर निकाल लेंगे, सेंटर पर लाइन ड्रॉ कर लेंगे इस तरह से, जिससे कि हमारा गला बिल्कुल सेंटर पे आएगा। तो ये इसमें बकरम में वाले गले में हमको सेंटर निकालने के बाद अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारा फ्रंट पार्ट है इसका भी हम सेंटर निकाल लेंगे इस तरह से, डबल फोल्ड कर देंगे और यहाँ पे आगे की साइड कपड़े के बंद भाग से यहाँ पे चौक चला देंगे, जिससे कि हमें ये पता रहेगा कि ये हमारा बिल्कुल सेंटर है और हमारा गला बिल्कुल सेंटर पे लगेगा, इधर उधर नहीं होगा, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पे भी लाइन ड्रॉ कर ली है। अब इसी लाइन के ऊपर हम अपना बकरम वाला पेपर पेस्टिंग वाला ये गला रखेंगे और इस लाइन से जो हमने दोनों की लाइन बराबर से मिलानी है इस तरह से बिल्कुल सेंटर में सेंटर मिला के रखना है और ऊपर से एक बार इसी लाइन पे हम सिलाई चला लेंगे। तो अब हम ये सिलाई चला लेते हैं यहाँ पे। तो इस तरह से ये हमने सिलाई यहाँ पे लगा ली है, ठीक है। सिलाई हमको कहाँ तक लगानी है, जो हमारा बकरम है बकरम के ऊपर तक ही सिलाई लगानी है, नीचे तक नहीं, इस तरह से, ठीक है। अब ये सिलाई लगाने के बाद क्या करेंगे, हम अपने गले को अच्छे से बराबर से रखेंगे और यहाँ पे साइड से सिलाई लगाएंगे बकरम के बाहर से, यानी कि बकरम के बिल्कुल सेंटर से सिलाई लगाना है, बकरम के ऊपर हमारी सिलाई नहीं जानी चाहिए। तो ये हम यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स ये सिलाई लगाते समय बिल्कुल कपड़े को बराबर रखना है। देखिए इस तरह से ये हमने यहाँ पे भी सिलाई कंप्लीट कर ली है। अब ये सिलाई कंप्लीट करने के बाद हम कपड़े को यहाँ पे कट करेंगे। तो सिलाई से थोड़ा सा कपड़ा छोड़ते हुए, यानी कि हाफ इंच से थोड़ा कपड़ा कम लेंगे और इस तरह से कट कर लेंगे। और कट करने के बाद सिलाई हमारी नहीं कट हो इस, और इस तरह से कहीं कहीं पे कट लगा लेंगे, जिससे कि हमारा गला आसानी से पलट जाएगा, फोल्ड हो जाएगा। और इस तरह से अब कट लगाने के बाद अपने गले को इस तरह से फोल्ड कर देंगे पूरे को। तो ये देखिए ये हम इसलिए सीधे साइड में रखते हैं क्योंकि ये पलट के हमारा उल्टा साइड चला जाता है। तो इस तरह से ये हमारा गला कंप्लीट हो गया, आप देख सकते हो। अगर आप अब यहाँ पे हम लोग तुरपाई करेंगे गले में, लेकिन अभी यहाँ पे हम लोग सिलाई नहीं लगाएंगे, बाद में लगाएंगे। तो अब हम क्या करेंगे, सेम इसी तरह से अब हम लोग बैक पार्ट भी कंप्लीट कर लेंगे, जिस तरह से हमने फ्रंट पार्ट का गला कंप्लीट किया है इस तरह से इसको भी जैसे हमने उसको कंप्लीट किया इस तरह से कंप्लीट कर लेते हैं। तो ये मैंने कंप्लीट कर लिया है दोनों को। अब इनको कंप्लीट करने के बाद इनके हम लोग शोल्डर सबसे पहले ज्वाइंट करेंगे। तो इस तरह से हमको अपने कपड़े को रखना है, यानी कि बैक पार्ट को हमको इस सीधा भाग की तरफ रखना है इस तरह से और ऊपर की तरफ, और ये फ्रंट पार्ट जो हम लेंगे तो इसको हम इस तरह से सीधे में सीधा मिला के रखेंगे, यानी कि सीधा अंदर की तरफ दोनों का होगा। और ये देखो इस तरह से रखना है। और अब हम इसके शोल्डर ज्वाइंट कर लेंगे। तो शोल्डर किस तरह से ज्वाइंट करना है ये देखिए, इस तरह से हमें हमारा जो बकरम से यहाँ से इस तरह से पूरा ओपन करके लेना है। तो इस तरह से ये हमारा गला बनाने के बाद शोल्डर बहुत ही फिनिशिंग के साथ में आता है और गला भी बहुत अच्छा बन के तैयार होता है। तो इस तरह से ये हमने दोनों को रखा और यहाँ पे हम सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरह से ये हमने सिलाई कंप्लीट कर ली है। यहाँ पे शोल्डर पे हमें दो सिलाई ज़रूर लगा लेना है, ठीक है। तो दोनों साइड हम इस तरह से सिलाई कंप्लीट कर लेते हैं। तो ये हमने दोनों साइड दो दो सिलाई कंप्लीट कर ली है। अब इतना कंप्लीट करने के बाद फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोगों को इस तरह से पूरा ओपन करना है, ठीक है। और ये देखो इसको, ये जो हमारा पेपर पेस्टिंग था ना, इसको इस तरह से फोल्ड कर देंगे। जो हमारा ये जो मार्जिन वाला कपड़ा है इसको हम बीच से चीर देंगे और चीरने के बाद एक मार्जिन का कपड़ा इधर को और एक मार्जिन को दूसरी तरफ ऐसे फोल्ड करने के बाद पूरे गले को इस तरह से फोल्ड कर देंगे फिर बकरम को। तो इस तरह से गला बनाने में हमें बहुत ही फिनिशिंग आती है हमारे गले में, ठीक है। इस तरह से ये हमने फोल्ड किया और सेम ऐसे ही दोनों साइड का फोल्ड कर देंगे। तो अब इस तरह से ये हमने फोल्ड कर लिया है। अब हम लोग क्या करेंगे, इसके ऊपर से सिलाई चला लेंगे गले पे। यहाँ पे हमको तुरपाई करनी है, लेकिन हम बड़ी बखिया में सिलाई लगा लेंगे एक बार, जिससे कि हमें तुरपाई करने में आसानी रहेगी और बाकी का ब्लाउज वो सूट बनाने में भी आसानी रहेगी। तो इस तरह से फ्रेंड्स हमने ये सिलाई कंप्लीट कर ली है, आप देख सकते हो। तो फ्रेंड्स अब इस तरह से ये हमको शोल्डर कंप्लीट करने के बाद अब हम क्या करेंगे, तो देखिए पहले मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ इसका शोल्डर कितना फिनिशिंग के साथ में कंप्लीट हुआ है दोनों साइड इस तरह से। अब हम क्या करेंगे, इसमें फिटिंग लगाएंगे नीचे की तरफ सबसे पहले। तो इसको हम सबसे पहले पूरे को बराबर से फैला के ओपन करके रख लेंगे फिटिंग लगाने के लिए। तो इस तरह से ये हमने इसको ओपन करके रख लिया है। एक साइड से तो हमने यहाँ पे निशान लगा के रखा हुआ था, दूसरे साइड भी हमको लगाना है। तो उसी को हम इस तरह से फोल्ड कर लेंगे, यानी कि डबल फोल्ड में कर लेंगे इधर को। तो इस तरह से ये हमने फोल्ड किया।
और फोल्ड करने के बाद हाथ से यहाँ पे इस तरह से चौक को हम थोड़ा सा डार्क करेंगे, डार्क ही लेंगे, ठीक है। तब फोल्ड करेंगे तो दूसरे साइड भी इसी तरह से छप जाएगा। ये देखिए, अब हम इसी के ऊपर से चौक चला लेंगे, थोड़ा सा ज़्यादा डार्क कर लेंगे। तो ये देखिए, ये दोनों फिटिंग हमारी कंप्लीट हो गई। अब हम इसी निशान के ऊपर हम यहाँ पे सिलाई चला लेंगे। तो ये सिलाई हम लोग चला लेते हैं इस तरह से। ये हमको दोनों को सिलाई को कंप्लीट कर लेना है। तो यहाँ पे हम दो दो सिलाई ज़रूर लगा लेंगे, ठीक है, फिटिंग में। तो इस तरह से ये हमने दो सिलाई कंप्लीट कर ली है। सेम इसी तरह से दोनों साइड हमने कंप्लीट कर लिया है। अब हमको क्या चाक बनानी होगी नीचे की साइड, और तो बाकी और आस्तीन और चाक बची है, ये हमने फिटिंग कंप्लीट कर ली है दोनों साइड की, आप देख सकते हो। अब ये सिलाई कंप्लीट करने के बाद नीचे का हमको अपना चाक बनाना होगा। अगर आप चाक सिलाई वाला कर रहे हो तो भी उसका मैंने वीडियो आप अपलोड किया हुआ है, आप वहाँ से देख सकते हो। लेकिन यहाँ पे मैं तुरपाई वाला बना रही हूँ तो तुरपाई वाला बताऊँगी आपको। इस तरह से हमको इसको एक बार फोल्ड करना है, ठीक है। और फोल्ड करने के बाद फिर से जितना चौड़ा आपको तुरपाई करना हो उतना चौड़ा कपड़ा फोल्ड कर लीजिएगा दोनों साइड से इस तरह से। तो ये मैंने फोल्ड कर लिया और इस तरह से फोल्ड करने के बाद नीचे का भी फोल्ड कर लेंगे और नीचे का फोल्ड करने के बाद यहाँ पे हम प्रेस लगा लेंगे। तो इस तरह से ये हमने फोल्ड करके यहाँ पे प्रेस लगा लिया हुआ है, जिससे कि हमारा मतलब जब हम तुरपाई करेंगे तो कपड़ा इधर उधर नहीं होगा, बिल्कुल अच्छे से फिनिशिंग के साथ में हमारी तुरपाई हो जाएगी। तो सेम इसी तरह से सेम स्टेप फॉलो करते हुए हम नीचे वाले को भी कंप्लीट करेंगे। तो अब हम क्या करेंगे, इसको हम पलट के रख लेंगे, यानी कि जो बन गया है उसको नीचे की तरफ और ऊपर वाला फिर इस तरह से करेंगे। तो फ्रेंड्स इस तरह से ये हमने बराबर से जितना हमने नीचे वाला फोल्ड किया था उतना ही ऊपर वाला भी फोल्ड कर लिया है। अब यहाँ पे भी हम लोग प्रेस कर लेंगे इस तरह से। तो ये हमने बराबर से प्रेस कर लिया है। और प्रेस करने के बाद यहाँ पे हम तुरपाई लगाना शुरू कर देंगे। तो यहाँ पे हम लोग तुरपाई कर करेंगे जैसे हमने फोल्ड किया है सेम ऐसे ही। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पे तुरपाई कर ली है, ये देखिए। और इसी तरह से अब हमने जितना घेरा कंप्लीट फोल्ड किया है ना और प्रेस किया है उसके ऊपर हम इसी तरह से सेम तुरपाई चला लेंगे, तुरपाई कंप्लीट कर लेंगे यहाँ पे। तो देखो इस तरह से ये हमारी तुरपाई कंप्लीट हो जाएगी फिर। तो इतना हमने कंप्लीट कर लिया है। अब जब यहाँ पे हम आएंगे ना नीचे की तरफ, ये जो हमारा चाक बिल्कुल ऊपर का साइड जो कोना होता है फिटिंग के पास का, तो वहाँ पे हम क्या करेंगे, दो इंच यानी कि दो आंगुल ऊपर की तरफ से हम यहाँ पे तुरपाई करेंगे। और इस तरह से ये हमारी पूरी तुरपाई कंप्लीट हो गई फ्रेंड्स, आप देख सकते हो।
अब ये तुरपाई कंप्लीट करने के बाद यहाँ पे हम लोग अपनी आस्तीन कंप्लीट करेंगे। तो देखो दोनों साइड हमने तुरपाई कंप्लीट कर ली है, कितनी अच्छी तरीके से हमारी तुरपाई कंप्लीट हुई है। अब हम यहाँ पे आस्तीन लगाएंगे सबसे पहले। तो आस्तीन लगाने के लिए ये जो हमारी आस्तीन वाला कपड़ा था, सबसे पहले आस्तीन कंप्लीट करेंगे। तो आस्तीन को हम सबसे पहले इस तरह से दोनों को ओपन कर लेंगे और ओपन करने के बाद आस्तीन भी हम यहाँ पे तुरपाई वाली ही बनाएंगे। तो तुरपाई वाली बनाने के लिए अब हम क्या करेंगे, इसको उल्टे साइड इस तरह से पहले हाफ इंच फोल्ड करेंगे और हाफ इंच फोल्ड करने के बाद यहाँ पे आपको जितनी चौड़ा तुरपाई करना है, यानी कि जिस हिसाब से आपने अपने कपड़े को कट किया है उतना अंदर की साइड पूरा फोल्ड कर दीजिए। तो इस तरह से ये मैं पूरा फोल्ड कर दी हूँ और ऊपर से यहाँ पे बड़ी बखिया पे सिलाई लगा लेंगे, बाद में हम यहाँ पे तुरपाई कर लेंगे। तो इस तरह से ये हमने सिलाई लगा ली है। अब ये सिलाई लगाने के बाद ये जो हमने फिटिंग वाला नाप लगाया था ना निशान, यहीं पर हम एक बार मशीन चला लेंगे। तो इस तरह से ये हम यहाँ पे फिटिंग वाली मशीन चला लेते हैं। ये हमने चला लिया। अब हमने जैसे इसको इस कंप्लीट किया, सेम दूसरी वाली आस्तीन भी कंप्लीट कर लेंगे। तो इस तरह से ये हमने दोनों आस्तीन कंप्लीट करके दोनों को सीधे ले लिया है, यानी कि सीधा भाग कर लिया है। और इस तरह से अब हम अपने आस्तीन को उस कुर्ते में लगाएंगे। तो kurta हमको इस तरह से लेना है और यानी कि kurti को हमको उल्टा रखना है और आस्तीन को सीधे। और सबसे पहले हम देख लेंगे कि कौन सी आस्तीन किधर साइड की है। तो देखो जो हमने हाफ इंच डाउन किया था वो आगे की तरफ रहना चाहिए, ऊपर के साइड इस तरह से हम देखेंगे। तो ये हमारी आस्तीन है इधर की और ये वाली है इधर की। तो अब हम लोग एक आस्तीन लगाना सीखेंगे। इसको हम अपने आर्म होल के अंदर गोलाई में इस तरह से डाल देंगे और इस तरह से डालने के बाद दोनों की गोलाई इस तरह से नाप लेंगे। तो देखो ये दोनों की गोलाई हमारी पूरी बराबर है। और इसमें हम सिलाई किस तरह से लगाएंगे, तो देखो इस तरह से हमको अपने दोनों कपड़ों को बराबर से लेना है, यानी कि आस्तीन वाले और आर्म होल वाले को कपड़े को बराबर ऐसे मिलाएंगे और पूरे में ही सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमको सिलाई लगाना है और कोना किस तरह से बनाना है। तो आस्तीन वाले मस वो सिलाई को और ब्लैक कुर्ते वाले सिलाई को इस तरह से दोनों को मिलाना है। मिलाने के बाद मार्जिन वाले कपड़े को इस तरह से फोल्ड कर देंगे, यानी कि फ्रंट अपने कुर्ते वाले कपड़े को हम फ्रंट पार्ट की तरफ और आस्तीन वाले को उसके अपोजिट साइड इस तरह से तीरा बना के फोल्ड करेंगे और पूरे गोलाई में यहाँ पे हम सिलाई लगा लेंगे। दोनों कपड़ों को बराबर से मिलाते हुए हाफ इंच हम कपड़े को ऊपर की साइड छोड़ते हुए सिलाई लगाएंगे। तो इस तरह से फ्रेंड्स ये हमने सिलाई कंप्लीट कर ली है पूरे में। आपको एक बार मैं आस्तीन पूरी ओपन करके दिखा देती हूँ सीधे साइड से।
तो ये देखिए, ये हमारी आस्तीन इस तरह से कंप्लीट हुई है। देखो सिलाई में सिलाई दोनों के मिल के आई हैं, यानी कि आस्तीन का और kurti का। तो इस तरह से ये हमने सिलाई कंप्लीट कर लिया है। सेम स्टेप फॉलो करते हुए हम दूसरी वाली आस्तीन भी कंप्लीट कर लेंगे। तो इस तरह से ये हमने दोनों आस्तीन कंप्लीट कर लिया है फ्रेंड्स। तो अब हमारा ये पूरा kurta कंप्लीट हो चुका है। ये देखिए, आप देख सकते हो फ्रेंड्स, आज मेरी थोड़ी सी तबीयत ख़राब थी, आपको वॉइस से लग रहा होगा, अगर थोड़ी भी वॉइस इधर उधर हुई है तो प्लीज़ उसके लिए सॉरी। और वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.